Students, this is video number seven of magnetism, जिसके अंदर एक लगभग लास्ट कॉन्सेप्ट हम इस इस चैप्टर का डिस्कस कर रहे हैं, which is HYSTERESIS LOOP. अगर मैं HYSTERESIS LOOP के बारे में बात करूँ ना, तो मैं आपको बताता हूँ इसमें किस तरह से हम इसको अंडरस्टैंड करेंगे। पहले मैं आपसे इस, इसको पढ़ने से पहले एक बात को आपको बताता हूँ कि हम क्या एक्सपेरिमेंटल सेटअप क्या चाहिए हमारे को when we want to draw a HYSTERESIS LOOP. मैंने मान लो एक मैंने आपको याद होगा सोलोनाइड कैसा होता था, मैं आपको सोलोनाइड याद दिलाता हूं। This is a solenoid, ठीक है, ध्यान देना प्लीज, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये अभी। इसके बीच में जो जगह है, इस कॉइल के बीच में जो जगह है, वहां पे मैग्नेटिक फील्ड सेटअप होता है। वहां पे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू है mu N I upon L. लगभग कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड होता है एक आइडियल मैग्नेटिक फील्ड में उसके अंदर, और बाहर जीरो होता है। फाइन, यानी कि सारा का सारा मैग्नेटिक फील्ड जो बनता है वो अंदर बनता है। अब मैं क्या करने वाला हूं, आप जरा ध्यान देना। अगर मैं ज्यादा फ्लक्स बनाना चाहता हूं, इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने का भी तरीका आपको इसी तरीके से बताऊंगा। हम एक इसके बीच में एयर नहीं लेते, हम इसको इसी सोलोनाइड को आयरन के ऊपर, किसी भी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर हम इसको वाउंड करते हैं। वही सोलोनाइड, लेकिन उसके अंदर क्या थी, हवा, और हवा के लिए, एयर के लिए परमिएबिलिटी कितनी थी, म्यू आर। लेकिन हम क्या ले रहे हैं, एक वेरी गुड फेरोमैग्नेटिक मटेरियल जिसका म्यू आर बहुत ज्यादा होता है, लगभग थाउजेंड होता है। जब आप पढ़ोगे प्रॉपर्टीज ऑफ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स वहां दिख जाएगा आपको म्यू आर की value for ferromagnetic materials like iron is one thousand, मतलब थाउजेंड टाइम्स ज्यादा परमिएबिलिटी रहती है। थाउजेंड टाइम्स ज्यादा परमिएबिलिटी रहने का मतलब है कि इसके अंदर जो मैग्नेटिज्म सेटअप होगा वो कंपैरेटिवली बहुत ज्यादा होगा। किसके अंदर, आयरन के अंदर, एयर के कंपैरिजन में। अब हमने क्या किया, आप ध्यान देना जरा प्लीज, इसको लगाई बैटरी, लगा दी। हमारे पास एक ऑप्शन है, आप ध्यान देना सब अच्छे से। एक तो ये वेरिएबल बैटरी है, मतलब इसकी वैल्यू को चेंज किया जा सकता है, हेंस इसकी जो करंट हुई वो वेरिएबल हुई। हम इस बैटरी को रिवर्स भी कर सकते हैं। आप बोलोगे सर यहां कैसा सेटअप है, आपको इस पे दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, आप पहले बात समझोगे। इस बैटरी को मैं रिवर्स भी कर सकता हूं। ऑब्वियसली जब मैं रिवर्स करूंगा तो करंट उल्टी बहेगी। फाइन, सब समझ आ गया। अब हमने क्या किया, जो मैग्नेटाइजेशन हमने एच नहीं पढ़ा था, दैट इज इक्वल टू होता है mu naught N I upon L, N I upon L, ठीक है, N I upon mu naught नहीं, एल आई अपॉन एल। किसकी वैल्यू है? एच की। ये एच की वैल्यू है। और हम क्या देखते हैं कि एच की वैल्यू, एच की value N I upon L, N I upon L मतलब क्या हुआ? अभी मैंने आपको जो ये बना के दिया ना सोलोनाइड, इसके N number of turns, I इसमें से जो करंट जा रही है जो मैंने वेरिएबल करी है, और एल इसकी लेंथ, ठीक है, इसकी लेंथ। तो एल, तो एल, एल और एन तो फिक्स हैं, तो अल्टीमेटली अगर मुझे कभी एच को चेंज करना है तो मैं किसको चेंज करूंगा? अगर मुझे एच को चेंज करना है तो मैं किसको चेंज करूंगा? मैं करंट को चेंज करूंगा। तो करंट को कैसे चेंज करूंगा? Because you have got a variable battery, तो आप बैटरी की वैल्यू को इंक्रीज करते जाओ करते जाओ, आई की वैल्यू इंक्रीज करती जाएगी। And what we found out, हमने, हमने ये कर्व बनाया, बी एच कर्व कहते हैं इसको, हाँ? एच वर्सेस बी, हम मैंने मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू पता लगाई और हमें क्या देखने को मिला, जो बी एच कर्व बना वो ऐसा बना, ऐसा बना। ये क्या हो रहा है आगे जाके, मुड़ क्यों रहा है ये, ये ऐसे फ्लैट क्यों हो रहा है आगे जाके? क्योंकि आगे जाके सैचुरेशन आनी है। मैंने वर्ड सैचुरेशन आपके साथ डिस्कस किया है when I taught you paramagnetism and ferromagnetism, कि वो क्यों सैचुरेशन आता है, इसके ऊपर भी हमने बात की थी, ठीक है। तो सैचुरेशन आ गया, तो सैचुरेशन आएगा तो उसकी, तो, लेकिन सैचुरेशन से पहले ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, सैचुरेशन से पहले ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और अगर मैं आपको कंपेयर करने को बोलूं कि ये किसी मैग्नेटिक मटेरियल का ऐसा बना, किसी का ऐसा बना, तो दोनों में डिफरेंस क्या है? इसकी ससेप्टेबिलिटी इसकी ससेप्टेबिलिटी से ज्यादा है, मतलब ये कम एच पे ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस कर गया, ये कम एच पे ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड दे गया। देख लो, दोनों को कंपेयर करो, नीचे वाले ने कम दिया, ऊपर वाले ने ज्यादा दिया, इसलिए susceptibility and hence permeability of, of relative permeability of upper curve is better than, is more than rather, is more than the curve 2. This is curve 1, this is curve 2. Fine. आप देखो अब क्या किया हमने, देखना दोबारा से मैं आपको बताता हूं। हमने क्या किया, हमने करंट को बढ़ाते गए, करंट को बढ़ाते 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 जब हमने बढ़ाया तो हमारे को कर्व इस तरह का नजर आया, बी एच कर्व, ठीक है, आगे जाके सैचुरेट होगा बिल्कुल, ठीक है। फिर हमने क्या किया, फिर हमने इसको डिक्रीज करना शुरू किया, किसको, करंट को। पहले इंक्रीज की, सैचुरेशन तक आए, फिर इसको डिक्रीज किया। डिक्रीज करने पे हमें क्या मालूम था, देखो जाते जाते क्या वैल्यूज मिली, 1 पे मान लो 5, 2 पे मान लो 10, 3 पे मान लो 15, 4 पे मान लो 20, 5 पे मान लो 25, 6 पे मान लो, देखो ध्यान से सुनना, 6 पे मान लो 28, 30 नहीं आया क्योंकि सैचुरेशन अचीव हो रही है ना, 30 नहीं आया। 7 पे थर्टी एट पे थर्टी नाइन पे थर्टी सेचुरेशन आ गई। मतलब ये बी और एच की वैल्यूज आपको बता रहा था। अब अल्टीमेटली हमने क्या किया, अब हमने वैल्यूज को कम किया। मतलब थ्री पे आपको क्या वैल्यू मिली थी, फिफ्टीन, टू पे क्या मिली थी टेन, वन पे क्या मिली थी फाइव। अब तुमने डिक्रीज करना शुरू किया, फोर पे ट्वेंटी, फाइव पे ट्वेंटी फाइव। अब आपने डिक्रीज करना शुरू किया। जब डिक्रीज किया ना, you didn't get the same values. जब तुमने थ्री पे अभी जाते टाइम थ्री पे मिली थी, बढ़ाते टाइम करंट को बढ़ाते बढ़ाते जब गए थे थ्री पे जो वैल्यू मिली थी वो आते आते नहीं मिली। This is the main property of HYSTERESIS LOOP. जब तुमने डिक्रीज किया तो what is, what was your surprise, हमें क्या देखने को मिला? हमें यह देखने को मिला कि ये वैल्यू ऐसी थी, वापसी आते टाइम ये मिली। और अजीब बात दो, एक तो रास्ता डिफरेंट था जाने का और आने का, मतलब करंट के बढ़ने, बढ़ते टाइम ये वैल्यूज मिली, वापस आते टाइम ये वैल्यूज मिली। और दूसरी बात, जीरो भी कर दिया तुमने मैग्नेटाइजेशन। अगर मैं उस करंट की लैंग्वेज में बात करूँ तो करंट जीरो भी कर दी, लेकिन तब भी उसने मैग्नेटिक फील्ड है। इसको कहते हैं रेजिडुअल मैग्नेटिज्म या रिटेंटिविटी। लिखा हुआ है सब, आप पढ़ोगे आपको याद रहेगा, ठीक है। ये कि जीरो में जब आपने एक बार उसको मैग्नेटाइज कर दिया था, लेकिन जब आपने करंट को जीरो कर दिया तब भी नहीं हुआ। अब लेकिन हमने कहा कि नहीं भाई मैंने तो जीरो करना ही करना है, अब क्या करूँ इसको जीरो करने के लिए? जीरो करने के लिए हमने एच को माइनस किया। अब बोलोगे एच को कैसे माइनस करोगे? बैटरी को उल्टा कर दो, बैटरी को उल्टा कर दो। बैटरी को उल्टा करते ही आपने इसको यहाँ लाया, ये you get these values ऐसे। फाइन, समझ आ गया। फिर आपने क्या किया, फिर आपने और, और करंट को बढ़ाया। अब, अब बैटरी उल्टी करके बढ़ाया, ठीक है, उल्टी करके बढ़ाया, हमें ये मिली वैल्यूज। फिर ऐसे करके फिर तुमने कम किया, फिर तुम्हें यहाँ इस साइड में नेगेटिव साइड में रिटेंटिविटी मिली। मतलब पहले नॉर्थ पोल जो था अब वो साउथ पोल बन गया, जो साउथ पोल था वो नॉर्थ पोल बन गया। And it goes like this. ये जो चिड़िया आपको नजर आई, this is called HYSTERESIS LOOP. इसको HYSTERESIS LOOP बोलते हैं। और याद रखोगे प्लीज, किसी भी मैग्नेटिक मटेरियल में जहाँ पे हमें बार-बार मैग्नेटाइजेशन का भी प्लस माइनस करनी पड़े, वहाँ पे ये HYSTERESIS LOOP का जो एरिया होता है, this is energy loss per unit volume, energy loss per unit volume, ये याद रखना, आगे जाके मैं दोबारा बताऊँगा आपको। फाइन, ये आ गई इसकी HYSTERESIS LOOP। ये सब कहानी है, ये सब लिखा हुआ है यहाँ, आप इसको अच्छे से पढ़ोगे। ये देखो बनाई है, ये सब रीड करो, ये सब रीड करो। अच्छा, ये चीज़ एक नहीं बताई आपको, ये जो वापस आते टाइम ये जो पॉइंट सी मिला ना आपको, मतलब ये वाला गैप कि कितनी नेगेटिव एच देने से आपकी जो उसने रेजिडुअल मैग्नेटिज्म होल्ड करके रखा था, जो रिटेंटिविटी थी उसकी, रिटेंशन, रिटेंशन पावर, मतलब तूने एच को जीरो कर दिया लेकिन तब भी तुम्हें बी मिल रहा है, तो उसने कितना रिटेन करके रखा, that is called retentivity. And this retentivity अगर तुम्हें जीरो करनी पड़ जाए तो तुम्हें एच नेगेटिव देना पड़ेगा। एच जो नेगेटिव देना पड़ता है वो कितना एच नेगेटिव देना पड़ता है, that is called coercivity. Coercivity it is written here, ठीक है, आपको सब दिख जाएगा। ये भी समझ आ गया, ये देखो लिखा हुआ है कोएरेसिविटी और कोएरेसिव फोर्स। ये फिर आ गया हमारा ये। अब दो को कंपैरिजन किया गया है, दो, दो तरह के फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स को कंपेयर किया गया है, एक सॉफ्ट आयरन और एक स्टील। क्या होता है सॉफ्ट आयरन? कुछ नहीं टेंशन लेनी है आपने, this is a soft iron जिससे बहुत सी इलेक्ट्रिकल मशीन्स बनाई जाती हैं। उसकी जो दोनों में कंपेयर देखो क्या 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 देखने को मिल रहा है, मैं आपको बताता हूं। सॉफ्ट आयरन के केस में, सॉफ्ट आयरन के केस में आपकी जो परमिएबिलिटी है वो हाई है, ये, ये परमिएबिलिटी हाई है, ये देखो ना इसका, इसका स्लोप कितना हाई है, ये आराम आराम से बड़ा है। कौन सा वाला? स्टील वाला। तो इसलिए इसकी परमिएबिलिटी यानी कि ससेप्टिबिलिटी हाई है स्टील के कंपैरिजन में। फिर इसकी कोएरेसिव फोर्स भी कम है, इसका एरिया भी कम है, इसलिए एनर्जी लॉस किसमें कम होंगे? सॉफ्ट आयरन में स्टील के कंपैरिजन में, ठीक है। तो इनको कंपैरिजन यहां लिखा हुआ है, इसको रीड करो, बड़े अच्छे से समझ आएगा आपको। एरिया किसका कम है? सॉफ्ट आयरन का। सॉफ्ट आयरन का एरिया कम होने के कारण एनर्जी लॉस भी यहां पे कम होंगे। ससेप्टिबिलिटी किसकी हाई है? सॉफ्ट आयरन की। कोरेसिविटी किसकी लो है? सॉफ्ट आयरन की, ठीक है। तो इसलिए इसी बेसिस पे फिर डिसाइड किया जाता है कि किस मटेरियल से हम क्या बनाएंगे, स्टील से हम क्या बनाना पसंद करेंगे और सॉफ्ट आयरन से हम क्या बनाना पसंद करेंगे, ठीक है। जितनी भी इलेक्ट्रिकल मशीन्स बनेंगी आगे जाके हम पढ़ने वाले हैं, जनरेटर्स, मोटर्स, ट्रांसफॉर्मर्स, ये जितनी भी इलेक्ट्रिकल मशीन्स हैं इनमें सब में सॉफ्ट आयरन यूज होता है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि वहां पे लॉसेज हों in the form of heat, heat बन जाती है तो हम नहीं चाहते, वो चाहते नहीं है लेकिन कम से कम तो बनेंगी, कम से कम बनती है, इसलिए सॉफ्ट आयरन वहां यूज किया जाता है। लेकिन कभी अगर हमने परमानेंट मैग्नेट्स बनाने हो, परमानेंट मैग्नेट का बनाने का मतलब क्या हुआ कि जो बिना करंट के भी आपको मैग्नेटिज्म दे सके, तो इसलिए उसके लिए रिटेंटिविटी और कोरेसिविटी हाई होनी चाहिए। किसकी? परमानेंट मैग्नेट्स की। इसलिए वो, वो किससे बनाए जाते हैं? स्टील से। तो वो सब भी इधर आगे कवर किया गया है, उसको आप रीड कर सकते हो, ये सब लिखा हुआ है किसमें किसमें क्या चाहिए, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स में क्या चाहिए और परमानेंट मैग्नेट्स में क्या चाहिए। ये, ये इंपॉर्टेंट होगा। हाई रिटेंटिविटी चाहिए, हाई कोरेसिविटी चाहिए, हाई परमेबिलिटी चाहिए, ठीक है, परमानेंट में। और इसमें क्या चाहिए? हाई इनिशियल परमेबिलिटी चाहिए और फिर लो रिटेंटिविटी चाहिए इलेक्ट्रोमैग्नेट्स में, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेट में हम चाहते हैं कि स्विच ऑफ करें तो उसका मैग्नेटिज्म खत्म हो जाए, तो रिटेंटिविटी उसमें नहीं चाहिए, लेकिन इसमें चाहिए, ठीक है। तो इसलिए परमानेंट मैग्नेट्स बनाने के लिए we prefer steel और ये बनाने के लिए we prefer soft iron.
soft iron. ये छोटी छोटी बातें। सॉफ्ट आयरन मैंने आपको और बताया, जितनी भी electrical machines, transformers, motors, generators, उनमें सब में यूज क्या करेंगे सॉफ्ट आयरन। एक सिंगल रीजन आप बताओगे उसमें, इसकी एक तो परमेबिलिटी बहुत अच्छी है और दूसरा ये बताओगे कि इसका एरिया जो HYSTERESIS LOOP का बनता है वो बहुत कम बनता है। एरिया कम होने का मतलब होता है energy loss per unit volume will be lesser in case of soft iron. Thank you very much.